नमस्कार बच्चों, राजकीय महाविद्यालय राजगढ़ द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आप सभी का स्वागत है। बीए भाग तृतीय में हिंदी साहित्य का आधुनिक काल प्रसिद्ध रूप से आपके पाठ्यक्रम में लगाया गया है। पिछली कक्षा में आपने अध्ययन किया रीतिकालीन काव्य। रीतिकालीन काव्य का जब हमने अध्ययन किया तो हमने देखा कि रीतिकालीन काव्य में इतिवृत्तात्मकता के साथ साथ प्रदर्शन प्रियता पर जोर दिया गया था और जब इतिवृत्तात्मकता के साथ साथ प्रदर्शन प्रियता जड़ प्राप्त होने लगी तो हिंदी साहित्य में कुछ नवीन प्रवृत्तियों का उन्मेष हुआ और यह कार्य लगभग 1800 आसपास 1850 के आसपास होना प्रारंभ हुआ। महत्वपूर्ण तथ्य यही है कि इसी समय आधुनिक भारत का निर्माण काल भी प्रारंभ होता है। हम देखते हैं कि 1850 के आसपास भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई। भारत का पहला स्वतंत्रता आंदोलन और उससे फैली देशव्यापी चेतना की नई लहर के साथ साथ अंग्रेज़ों द्वारा किए गए अनेक सुधार, किंतु अंग्रेज़ कुशासन के विरुद्ध भारतीय वासियों का तीव्र आक्रोश, गांधी जी का आंदोलन आदि अनेक हलचलों से युक्त यह युग राजनीतिक जागरण का युग था। अगर हम हिंदी साहित्य की बात करें या सामाजिक राजनीति ही नहीं बल्कि सामाजिक और राजनीतिक धार्मिक क्षेत्र में भी नए नए सुधारवादी आंदोलन हुए। इन सुधारवादी आंदोलनों में हम एक तरफ ब्रह्म समाज, दूसरी तरफ आर्य समाज जैसे सामाजिक आंदोलन, तो दूसरी ओर राजा राम मोहन राय, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी जैसे भारतीय सुधारकों ने भारतीय समाज को बहुआयामी सुधार और चेतना प्रदान की। धीरे धीरे अंग्रेजों ने अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए देश, देसी हमारे जो उद्योग धंधे थे, उन उद्योग धंधों के स्थान पर पाश्चात्य तकनीकी का प्रयोग किया। इसके फलस्वरूप जो भारतीय उद्योग धंधे थे वो विपणन बढ़ने की दृष्टि की ओर अग्रसर हुए। सोने की चिड़िया कहलाने वाला देश निरंतर गरीब बनता गया। इसी हालात में हम देखते हैं कि हमारे हिंदी साहित्य में भी जैसे हमारे भारतेंदु हरिश्चंद्र, के साथ साथ सरदाराम फुलेरी जैसे कवि और लेखक हुए। मोटे रूप से अगर हम अध्ययन करें तो आधुनिक हिंदी का जो काल है उसको हम अनेक काव्य धाराओं में देख करके या बांट करके हम उनका अध्ययन कर सकते हैं। मैंने आपको पहले ही बताया कि आधुनिक काल का समय हम अठारह सौ सत्तावन से मान सकते हैं और अठारह सौ सत्तावन से लेकर 1900 तक का जो समय है उसे हम भारतेंदु हरिश्चंद्र के नाम से, भारतेंदु युग के नाम से जानते हैं। दूसरा युग हिंदी साहित्य में एक मील का पत्थर साबित होता है, जिसे हम आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी के नाम से, द्विवेदी युग के नाम से जानते हैं। इसका समय 1900 से लेकर 1915 तक का समय है। तीसरा हमारा जो काल है वो छायावादी युग है। 1915 से लेकर 1935 तक का जो समय है उसे हम छायावाद के नाम से जानते हैं। 1935 से लेकर 1942 तक का जो समय है उसे हम प्रगतिवाद के नाम से जानते हैं। और 1942 से लेकर 1960 तक का जो समय है उसे प्रयोगवादी युग और 1960 से अद्यतन मतलब लगातार जो चल रहा है उसे हम नई कविता के नाम से जानते हैं। हमारे पाठ्यक्रम में चूँकि आधुनिक काल है तो आधुनिक काल में हमें भारतेंदु युग के साथ द्विवेदी युग, छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, प्रयोगवादी और नई कविता के कवियों का अध्ययन करना है। भारतेंदु युग के बारे में हम आज पहले चर्चा करते हैं। भारतेंदु युग के केंद्रीय व्यक्तित्व भारतेंदु हरिश्चंद्र थे। भारतेंदु हरिश्चंद्र राष्ट्रीय चेतना के संवाहक थे और हिंदी साहित्य में आधुनिक चेतना के प्रणेता थे। इस काल के कवियों ने ब्रजभाषा के साथ साथ खड़ी बोली में भी काव्य रचना प्रारंभ की और पाश्चात्य काव्य शैलियों का प्रभाव ग्रहण करके नाटक, निबंध, कहानी, उपन्यास आदि विद्याओं में भी इस काल में लेखक प्रारंभ हुआ, लेखन प्रारंभ हुआ। साथ में रीति काल में जो इतिवृत्तात्मकता, अलंकार प्रियता, छंद प्रियता, इनका प्रभाव था, उस प्रभाव को भारतेंदु युग ने परित्याग करके कविता को जनता की वाणी बनाने का प्रयास किया। कवियों ने एक और अंग्रेजी शासन का विरोध किया तो दूसरी ओर समाज में व्याप्त रूढ़ियों का उपहास भी किया। साथ ही सामंतवादी मूल्यों का मुख मुखरित किया।
इस काल के कवियों में हम मुख्य रूप से भारतेंदु हरिश्चंद्र, प्रताप नारायण मिश्र, बद्रीनारायण चौधरी प्रेमधन, अंबिका दत्त व्यास आदि कवियों को मुख्य रूप से हम इस युग में शामिल कर सकते हैं।